आज के विद्यार्थी जीवन से संबंधित प्रमुख खबरों के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं। तो चलिए खबरों को हम विस्तार से आगे बढ़ते आते हैं। तो पहली खबर है, आवेदन में छोटी छोटी गलती करने वाले अस्सी अभ्यर्थियों ने लगाई गुहार। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ऑनलाइन आवेदन में गलती करने वाले अस्सी अभ्यर्थियों ने बृहस्पतिवार को बेसिक शिक्षा अधिकारी के पास प्रत्यावेदन देकर गलती सुधारने के लिए गुहार लगाई है। इन अभ्यर्थियों की छोटी छोटी गलती के कारण दूसरे नियुक्ति के बाद इनकी जो है नियुक्ति पत्र रोक दिया गया था। ज़िले में पहले चरण में लगभग 80 अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र की छोटी छोटी गलती के चलते नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया था। दूसरे चरण की काउंसलिंग में छोड़ने वाले उनसठ अभ्यर्थियों में से सात में से मात्र दो अभ्यर्थी दिनेश एवं वीरेंद्र कुमार ने काउंसलिंग कराई। काउंसलिंग छोड़ने वालों को शुक्रवार को एक अंतिम मौका दिया। वहीं पे जेल वार्डन व कारागार व फायरमैन से संबंधित जो है उनके जिलों जिलों की लिस्ट जारी कर दी है कि किनका सेंटर कहाँ पे गया है, तो वो लोग अपना देख सकते हैं जाके डिटेल। ऑनलाइन फॉर्म भरने में तो हुई त्रुटि मामले में जवाब तलब। तो यहाँ पे देख सकते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित ऑनलाइन फॉर्म भर में हुई त्रुटि में शिक्षा विभाग के चयन निरस्त करने के आदेश पर हाई कोर्ट खंडपीठ ने सरकार को जवाब तलब किया है। मामले की अगली सुनवाई 11 फरवरी की होगी। यह आदेश न्यायमूर्ति मनीष माथुर के चयनित किरण पांडे की याचिका पर हुई है। कॉलम में महिला अभ्यर्थियों द्वारा त्रुटिपूर्वक पुरुष कर दिया गया था। इसकी अगली तारीख याची की अंतरिम राहत की दरख्वास्त को निर्धारित निस्तारित करने का आदेश दिया है। वहीं पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो है चयन निरस्त करने का निर्णय शासन स्तर पर होगा कि किसका चयन निरस्त किया जाएगा, किनको सिलेक्ट किया जाएगा, तो इस पे जल्द ही शासन द्वारा फैसला लिया जाएगा। वहीं दिव्यांग आरक्षण मामले में सुनवाई पंद्रह को होगी, जिसमें चार प्रतिशत आरक्षण न देने की बात कही गई है। वहीं त्रुटि सुधार का मौका देने के लिए मौन अप, मौन प्रदर्शन, तो एक बार फिर से मौन प्रदर्शन हुआ है लखनऊ में। वहीं उनहत्तर हज़ार भर्ती संबंधित एक और खबर है, अधिक अंक वालों का चयन रद्द नहीं होगा। बेसिक शिक्षा परिषद में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों का अभी निरस्त नहीं होगा चयन। उन्होंने भर्ती परीक्षा में आवेदन में गलती से अधिक अंक भर दिए थे। ऐसे अभ्यर्थियों को प्रकरण बेसिक शिक्षा अधिकारी अब शासन के साक्ष्य सहित भेजे जाएँगे और उन पर अंतिम निर्णय होगा। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में चयनित दो चरणों में नियुक्ति पत्र हुई थी, लेकिन इन दोनों चरणों में चयनित को नियुक्ति पत्र मिले हैं जिनके ऑनलाइन आवेदन व अंक पत्रों प्रमाण पत्र में अंतर रहा। शासन इसके लिए चार दिसंबर को त्रुटि सुधार शासनादेश जारी किया था, जिसमें हर बिंदु पर का निस्तारण किया गया था, लेकिन यह आदेश जारी हुआ कि जिनमें अधिक अंक थे उनका चयन निरस्त कर दिया जाएगा। तीन विषयों में प्रवक्ता का रिजल्ट घोषित किया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आश्रम पद्धति के विद्यालयों में तीन विषयों हिंदी, अंग्रेजी व रसायन विज्ञान का जो है वो रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। चार पदों का इंटरव्यू, वहीं प्रवक्ता पदों में अंग्रेजी के चार पदों का इंटरव्यू नौ दिसंबर को हुआ था। अभ्यर्थी अभ्यर्थियों को काउंसलिंग का आज अंतिम दिन, जो अभ्यर्थी जो है नौ से ग्यारह दिसंबर तक काउंसलिंग होनी थी, आज उनका अंतिम दिन था। वहीं हर पद पर एक सौ अंठानवे अभ्यर्थी दावेदार। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की कुछ भर्ती परीक्षाओं में पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों की संख्या अपेक्षा से अधिक आ रही है। इससे सफलता प्राप्त करने के लिए अभ्यर्थियों में प्रतिस्पर्धा बढ़ रही है। राज्य आयोग ने अभियंत्रण सेवा 2019 में छः सौ बावन पदों के लिए भर्ती निकाली थी, जिसमें एक लाख सैंतीस हज़ार छः सौ छियासी अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। इसके लिए प्रत्येक अभ्यर्थियों को, प्रत्येक सीट के लिए अभ्यर्थियों को एक सौ अंठानवे अभ्यर्थियों के बीच कड़ी टक्कर होगी। तेरह दिसंबर को आगरा, प्रयागराज, गोरखपुर, लखनऊ, गाजियाबाद में परीक्षा होगी। वहीं पे बड़ी खबर आ रही, परीक्षा में कैलकुलेटर ले जा सकेंगे अभ्यर्थी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने तेरह दिसंबर को प्रस्तावित सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2019 में मैकेनिकल इंजीनियरिंग द्वितीय प्रश्न पत्र की परीक्षा में अभ्यर्थियों को अपने साथ नॉन प्रोग्रामेबल कैलकुलेटर लाने की अनुमति होगी। इस बारे में आयोग ने परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार मिश्र ने आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। पदों को कैरी फॉरवर्ड करने पर कोर्ट में चुनौती। सिपाही भर्ती 2018 में इकतालीस हज़ार भर्ती के रिक्त पदों को अगली भर्ती में कैरी फॉरवर्ड किए जाने पर इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका डाली गई है। कोर्ट ने इस मामले को लेकर दाखिल याचिका के संबंध सुनवाई के लिए पेश करने का निर्देश दिया है। याचिका में अमरजीत यादव और चौंतीस अन्य ने याचिका दाखिल की है। वहीं भारतीय ग्राहकों को जल्द मिलेगी फाइव जी सेवाएँ। ट्राई भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई सचिव एस के गुप्ता ने बृहस्पतिवार को कहा कि पांचवी पीढ़ी के प्रौद्योगिक व्यवहारात्मक किफ़ायती कारोबारी मॉडल के लिए पेशकश करती है, जो विशेष रूप से उपयोगी है। उन्होंने कहा, उम्मीद जताई है कि फाइव जी सेवाएँ जल्द ही लॉन्च की जाएँगी। इंडिया मोबाइल कांग्रेस स्पेक्ट्रम मूल्य निर्धारण पर कहा कि नियामक यह सुनिश्चित करने की कोशिश की कि रेडियो वेव की कीमत वाजिब और बाजार के अनुकूल रहे। भारतीय कंपनियों के स्पेक्ट्रम ने महँगा बताया है। उन्होंने कहा कि तैंतीस सौ से छत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ बैंड में स्पेक्ट्रम की नीलामी के लिए सिफारिश कर चुका है, जो दूरसंचार विभाग के पास विचाराधीन है। नीलामी जल्द होगी। वहीं पे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष की मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तारीफ की है। नलकूप ऑपरेटर ऑपरेटर की नियुक्ति देने वाली, देने के बाद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार की, की तारीफ की गई है। उन्होंने कहा कि नए आयोग के अध्यक्ष ने भर्ती कार्रवाई की रफ्तार तेज हुई है और जल्दी जल्दी भर्ती प्रक्रिया पूरी की जा रही और काफ़ी वैकेंसी निकाली गई हैं। ये कहना है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदित्यनाथ का, UPSSSC,UPPSC के अध्यक्ष प्रवीण कुमार का। इससे साफ साफ जाहिर होता है कि उन्हें सच्चाई नहीं होती है। वहीं नलकूप चालकों की जिनकी तारीफ की जा रही है, ये भर्ती 2016 की थी और डेढ़ साल 2019 में रिजल्ट आया था। डेढ़ साल बाद नियुक्ति पत्र बांटे जा रहे बांटे जा रहे थे। वहीं पे हम बताते हैं कि इसमें से काफ़ी अभ्यर्थियों की नियुक्ति पहले ही हो चुकी है। ये सिर्फ एक सुफूका था दिखाने का। फिर भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को कुछ भी नहीं पता है। वास्तव में ये आंख मूंद के रहते हैं, जो इनको बोल दिया जाता है उसी पे ये विश्वास कर लेते हैं। इसका साफ साफ मतलब है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो है वो ज़मीनी स्तर से जुड़े नहीं हैं, उनको ज़मीन की हकीकत नहीं पता है। जो अभ्यर्थियों जो अधिकारियों द्वारा झूठ बोला जाता है उनको ये सत्य मान लेते हैं। तो ये बहुत ही ख़तरनाक है किसी भी प्रदेश की स्थिति के लिए कि जो अधिकारी बोल दें वो सही हो जाए और जो वास्तव में गलत है उस पर कोई कार्रवाई ना हो। तो इस प्रकार की स्थिति खतरनाक है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अभ्यर्थियों के लिए। तो ये रही कुछ अपडेट इस वीडियो में, इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।